देखिए, यहाँ पर एक रिजल्ट है नन्हू यादव के लड़कों का, जिसमें अर्चना ने 131 नंबर प्राप्त किया है, कृष्णाकांत यादव ने 132 नंबर प्राप्त किया है और देवासी यादव ने 128 नंबर प्राप्त किया है। ठीक है, इससे पहले मैं आपको एक एकेडमिक रिकॉर्ड दिखा चुका हूं, आप सबको अगर याद हो तो ये तीन रिजल्ट आप सबको याद होगा। गोरख सिंह के बच्चों का, जिसमें 127 पूनम सिंह, 127 तारकेश्वर सिंह, ये भी गोरख सिंह के हैं, और अश्विनी कुमार सिंह 126, ये भी। अब ऐसे मतलब पूरा परिवार इस तरह से बेहतर अंक ला रहा है, तो इस पर भाई साहब अब जांच के लिए श्रीमान आईपीएस अमिताभ ठाकुर भी बच्चों का साथ देने के लिए आ गए हैं। अब ये चीज़ आपको सोचने पर मजबूर कर देगी कि एक परिवार के तीन-तीन बच्चे एक समान अंक कैसे ला सकते हैं उसी कंपटीशन परीक्षा में। ये बहुत सोचने वाली बात है, इस पर मंथन करने की ज़रूरत है। अब कुछ टॉपर्स के जो रोल नंबर थे उनके आसपास के अगर आप रोल नंबर्स देखोगे तो पूरे कमरे के लोगों ने 120 प्लस, 110 प्लस नंबर अर्जित किया है। तो ये तो मात्र कुछ 6 से 10 उदाहरण ही आपके सामने हैं, रिजल्ट है जो बच्चे खोज के ला रहे हैं। लेकिन इन जो 6, 10, 20 बच्चों के साथ ऐसे हजारों लोग जिनके पास ये सुविधा उपलब्ध रही होगी, वो उस योग्य बच्चे की सीट पर कब्जा करेंगे जिसने साल भर 6 महीना बड़ा दिल से लग के पढ़ाई की थी और 100 नंबर प्राप्त किया, 105 नंबर प्राप्त किया, और जब वो मेरिट से छट जाएगा तब उसे इस चीज़ का पश्चाताप होगा, हाय ये क्या हो गया। मतलब किसी भी भर्ती में ट्रांसपेरेंसी बहुत बड़ी चीज़ है। आप कहते हैं कि घोटाला सभी भर्ती में होता है, ठीक है, लेकिन आज से पहले आपने कभी भी किसी भी भर्ती में इस तरह का नहीं देखा होगा कि 150 में 142 नंबर ला दिया हो किसी ने, या फिर एक परिवार के सारे सदस्य पास हैं, या फिर एक कमरे के सारे रोल नंबर जितने हैं आगे पीछे सब चेक कर लीजिए, सारे अच्छे नंबर से क्वालिफाई हैं, या फिर एक ऐसा व्यक्ति जिसका एकेडमिक रिकॉर्ड ना के बराबर है कि अगर वो 140, 144, 142 नंबर ना लाता तो उसके एकेडमिक रिकॉर्ड में इतनी दम नहीं थी कि उसे 120 नंबर, 110 नंबर पे सिलेक्शन मिल सके। इन सारी चीज़ों को समझिए और इसका विरोध करिए।
सही का साथ दीजिए, क्योंकि किसी ने कहा है ना कि सत्य परेशान हो सकता है, पराजित नहीं हो सकता। इस संबंध में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को आईपीएस अमिताभ ठाकुर ने चिट्ठी लिख दी है और अब इस मामले की 90 परसेंट ये उम्मीद है कि अब जांच होगी, इन टॉपर्स की जांच होगी, इन योग्य बच्चों की जांच होगी, इनसे पूछा जाएगा कि भाई कैसे आपने कैसे तैयारी की, कहाँ आपका सेंटर पड़ा था, कैसे आपने परीक्षा दी। जब इनसे ये सवाल पूछे जाएंगे और जब इनके जवाब सामने आएंगे तब सिचुएशन देखने लायक होगी। फिलहाल आप लोग साथ अपना बनाए रखें और एक दूसरे को सपोर्ट करें। ख़ासतौर पर जिनका सिलेक्शन हो रहा है उनकी सीट कोई काट नहीं सकता, ठीक है। जो जांच में सही सामने आएंगे उनका सिलेक्शन तय है, लेकिन देखने वाली बात होगी कि निकट भविष्य में अब हमारी सरकार इस पर क्या करती है। Thank you so much. Video को सभी तक शेयर कर दीजिए। ये जो दूसरी फैमिली अभी तक आई है, आगे बच्चे लगे हुए हैं, तीसरी फैमिली, चौथी फैमिली। आपने फूल कली के बारे में सुना होगा, उनके बारे में भी कुछ अमेजिंग मैं आपको बताऊंगा आने वाले वीडियोस में। Thank you.